hello everyone, कैसे हो आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ कि ठीक ही होंगे। आपका मेरे Rahisa Kirasoi में स्वागत है मेरे चैनल पे। और आज मैं बनाने जा रही हूँ karele ki Sabji. karele ki sabji जितनी फ़ायदेमंद है उतनी ही ये हम खाने में उसको टेस्टी बनाएंगे। लेकिन इसकी हमेशा शिकायत रहती है कि karele ki sabji हमेशा kadvi बनती है, तो आज मैं आपकी ये शिकायत दूर करने वाली हूँ। तो चलिए इसके लिए हम बना लेते हैं karele ki sabji. तो देखते हैं किस तरह से हम बनाएंगे। बिल्कुल आसान सी रेसिपी है। यहाँ पे मैंने हाफ के जी करेले लिए हैं और इसी को मैंने इसका छिलका उतार दिया ऊपर कर, अंदर से इसका सारा मसाला निकाल के उस जो बीज होते हैं उनको मैंने निकाल के और इनको अच्छे से नमक लगा के इनको फुल नाइट के लिए रख दिया था। तो अभी मैं मॉर्निंग में आपको ये सब्ज़ी बना के दिखा रही हूँ। तो इसके लिए मैं इनको यहाँ पे चाहिए दो से तीन हरी मिर्चें जिनको मैंने बारीक कट कर लिया है, आठ से दस लहसुन की कलियाँ, दो बारीक कटा हुआ प्याज, एक टमाटर और एक कुछ खड़ा मसाला है। और यहाँ पे मैंने करेले को अच्छे से वॉश कर लेना है क्योंकि इस पर हम नमक लगा के रखते हैं। तो अब मैं इसको अच्छे से वॉश कर लूँगी। तो चलिए इसको अच्छे से हम इसको दोनों चीज़ों को धो लेंगे किसी छलनी में डाल के। तो चलिए इसको अच्छे से वॉश करके कट करके दिखा दूँगी। ये देखिए मैंने करेले अच्छे से कट कर लिए हैं। मैंने करेले को सही से कट करा है इसको अच्छे से धो के। तो चलिए यहाँ पे मैंने करेले बनाने के लिए ऑयल यहाँ पे मैंने ले लिया है। तो मैंने यहाँ पे दो बड़े चम्मच ऑयल लिए क्योंकि karele ki sabji में थोड़ा सा ऑयल मैं ज़्यादा डालती हूँ। तो चलिए यहाँ पे मेरा ऑयल गर्म हो चुका है। तो मैंने इसमें थोड़ा सा ज़ीरा ऐड करा है, इसको अच्छे से गर्म होने देते हैं। जीरा हमारा अच्छे से भून चुका है और अब हम इसमें जो करेले हमने कट करके रखे थे वो मैं इसमें ऐड कर दूंगी और इसको अच्छे से हम फ्राई करेंगे जब तक कि करेले का कलर चेंज ना हो जाए। ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, पाँच से छः मिनट इनको फ्राई होने में लगते हैं। इससे क्या होगा, करेले का जितना कड़वापन है वो सारा निकल जाएगा और ये करेले बहुत ज़्यादा टेस्टी बन के रेडी होएंगे। तो ये देखिए इसका हल्का सा कलर चेंज हो चुका है करेलों का। तो चलिए अब मैं इनको सारे को एक प्लेट में निकाल ले रही हूँ। इस तरह से हम एक karele ki sabji बनाएंगे तो जो नहीं खाता है करेले वो भी खाना इसको पसंद करेंगे। ये देखिए मैंने सारे करेले इस पे निकाल लिए है प्लेट में। तो अब इसी ऑयल में हम इसका मसाला बनाएंगे। तो यहाँ पे ऑयल अच्छे से गर्म हो चुका है तो मैं इसके अंदर डाल दूंगी अचार का मसाला। इससे करेले का टेस्ट लाख गुना बढ़ जाता है। तो इसके अंदर है कलौंजी और मेथी और इसमें सौंफ है। ये बराबर बराबर मात्रा में मैंने यहाँ पे ली है और यहाँ पे मैंने डेढ़ चम्मच इसमें डाल दी है। तो इसको अच्छे से चटकने देंगे, बिल्कुल काला नहीं होने देंगे, बस ये चटक चुका है, इसकी खुशबू हल्की सी इसमें ऑयल में आ जाए। इसी के साथ मैं इसमें डाल दूंगी बारीक कटे हुए प्याज और प्याज को हम भून लेंगे चार से पाँच मिनट के लिए। आप चाहे तो प्याज के साथ ही सारे मसाले ऐड कर सकते हैं, लेकिन प्याज को हम अच्छे से भून देंगे जब तक इसका कलर अच्छे से चेंज ना हो जाए। तो प्याज भूनने में हमारे को थोड़ा सा टाइम लगेगा। तो ये देखिए अच्छे से हमारे प्याज भुन जाते हैं, मिलते हैं उसके बाद। ये तो ये देखिए प्याज हमारे अच्छे से भुन चुके हैं। इस तरह से हमें प्याज को भूनना है, इससे इसका टेस्ट काफ़ी अच्छा आएगा।
तो चलिए अब हम इसमें अंदर डाल दे रही हूँ टमाटर जो मैंने बारीक कट करके रखा। आप टमाटर की मात्रा थोड़ी सी ज़्यादा या कम कर सकते हैं, आपको ज़्यादा खट्टा पसंद है तो आप इसमें टमाटर ज़्यादा डाल दीजिएगा। इसी के साथ मैं इसमें बारीक कटी हुई हरी मिर्च ऐड कर दूँगी और इसको भी अच्छे से मिक्स कर लूँगी। अब टमाटर का छिलका सॉफ्ट करने के लिए यहाँ पे मैं इसके अंदर ऐड करूँगी नमक। नमक हम इसमें कम ही ऐड करेंगे क्योंकि हमने करेले में नमक लगा के छोड़ा था तो करेलों में ऑलमोस्ट नमक होता है, इसलिए मैंने नमक इसमें कम ही ऐड करा है। तो चुटकी भर मैंने यहाँ पे नमक डाल दिया है और इसको अच्छे से मैं मिक्स कर दूँगी। ये देखिए इस तरह से। तो चलिए अब इसी के साथ जो करेले का मसाला जो हमने ऊपर का छिलका उतार के रखा था वो हम इसके अंदर ऐड कर देंगे। इसको मैंने अच्छे से वॉश कर लिया था और मैं इसके अंदर इसको ऐड कर दूँगी। अब इसको हम पकाएंगे दो से तीन मिनट के लिए। ये देखिए इस तरह से हम इसको चलाते हुए अच्छे से पका लेंगे दो से तीन मिनट के लिए। तो ये देखिए अच्छे से हमारे मसाले भुन चुके हैं, ये देख पा रहे होंगे आप। इसी तरह से हमें भूनने हैं इनको। तो अब मैं इसके अंदर डाल दूँगी जिंजर गार्लिक पेस्ट। यहाँ पे मैंने दरदरा कटा कुटा हुआ ये जिंजर गार्लिक पेस्ट ऐड करा है, आप चाहे तो इसका पेस्ट भी ले सकते हैं। ये देखिए इस तरह से हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। जैसे ही हम जिंजर गार्लिक पेस्ट डालेंगे इसमें खुशबू लाजवाब आने लगेगी। अब मैं इसके अंदर मसाले डाल दे रही हूँ। तो मैंने यहाँ पे हाफ़ टी स्पून हल्दी पाउडर डाला है, हाफ़ टी स्पून मैंने यहाँ पे धनिया पाउडर डाला है और हाफ़ टी स्पून मैंने यहाँ पे मिर्ची पाउडर डाला है। चुटकी भर मैंने यहाँ पे गरम मसाला पाउडर डाला। बस इतना ही हम ये मसाले ऐड करेंगे, इससे ज़्यादा हम मसाले ऐड नहीं करेंगे। इनको अच्छे से मैंने मिक्स कर लिया है। तो अभी अच्छे से मिक्स करने के लिए मैं इसमें डाल दूँगी थोड़ा सा पानी, ताकि ये पूरा मसाला अच्छे से भुन जाए और जले भी ना। तो ये देखिए इस तरह से मैंने इसको अच्छे से भून लिया है, इसका कच्चापन निकल चुका है। तो मैं इसमें हल्का सा पानी ऐड कर दूँगी। ये देखिए इस तरह से। तो अब मैं पानी ऐड करके इसको चार से पाँच मिनट के लिए पका लूँगी ताकि सारे मसाले अच्छे से हमारे भुन जाए। ये देखिए अच्छे से मेरे को चार से पाँच मिनट हो चुके हैं मसालों को भूनते हुए, ये मसालों ने अच्छे सा ऑयल छोड़ दिया है। तो अब मैं इसके अंदर एक नींबू का रस डाल दूंगी। आप चाहे तो यहाँ पे अमचूर पाउडर भी इसमें डाल सकते हैं हाफ टी स्पून। आप चाहे तो कच्ची केरी भी इसमें कट करके डाल सकते हैं, उससे भी इसका टेस्ट काफ़ी अच्छा आता है। तो ये देखिए बिल्कुल आसान सी रेसिपी है ये। अब मैंने यहाँ पे जो करेले फ्राई करके रखे थे वो मैं इसमें ऐड कर दूँगी और इसको भी मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगी। अब इसको अच्छे से मिक्स करने के बाद मैं इसको ढक्कन लगाए बिना ऐसे ही पकाऊंगी सात से आठ मिनट के लिए। यदि हम इस पर ढक्कन लगा देते हैं तो करेले खारे बनेंगे, कड़वे बनेंगे, इसलिए इस पर ढक्कन नहीं लगाना है, इसको ऐसे ही पकाना है। तो चलिए मिलते हैं सात आठ मिनट के बाद। तो ये देखिए हमारे करेले को सात से आठ मिनट हो चुके हैं, करेले ऑलमोस्ट पक्के रेडी हो गए। थोड़ी सी कसर और है इसके अंदर, मैं चार से पाँच मिनट इसको और पका लूँगी और फिर मैं गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर दूँगी।
तो दे मिलते हैं थोड़ी देर बाद। तो ये देखिए हमारी karele ki sabji बन के रेडी हो गई है। इस तरह से आप ज़रूर ट्राई कीजिए, एकदम आसान सी ये रेसिपी है, बनाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है और खाने में इसके जितने फ़ायदे हैं उतने और कोई सब्ज़ी के हो भी नहीं सकते, इतने अच्छे अच्छे फ़ायदे होते हैं करेले के अंदर। तो ये देखिए काफ़ी लाजवाब सी ये रेसिपी बन के रेडी हुई है, एकदम आसान तरीके से मैंने यहाँ पे बना के बताई है। और आपको मेरी भरवा करेले की रेसिपी बहुत जल्दी मैं वो भी दिखाऊंगी, वो भी बहुत आसान तरीके से बना के दिखाऊंगी। इसी तरह की वीडियोस देखने के लिए आपको मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। और सॉरी मेरी वीडियो काफ़ी लेट आई है, इसके लिए सॉरी। और अब मैं रेगुलर वीडियो डालूंगी इस पर, तो मेरी वीडियो को ज़रूर सपोर्ट कीजिए। Thank you so much.